नमस्कार, apka akhbar के संग में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। आज आपको एक ऐसे इस्तीफे की कहानी सुनाने जा रहा हूं जिसको देखा किसी ने नहीं, लेकिन मान सबने लिया। अब आप कहेंगे ये कैसे संभव है? वो इस्तीफ़ा किसी ने देखा नहीं, लेकिन जिसको स्वीकार करना था, मंजूर करना था, उसने मंजूर भी कर लिया। और उस इस्तीफ़े को मंजूर करने के बाद उसके बाद जो कदम उठाना था वो भी उठा लिया। अब वो इस्तीफ़ा ढूंढा जा रहा है। आप अगर अंदाज़ा लगा रहे हो तो सही अंदाज़े पर पहुंच गए होंगे, सही जगह पर पहुंच गए होंगे। मैं बात कर रहा हूं बांग्लादेश की पूर्व प्रधानमंत्री, पता नहीं पूर्व कहना चाहिए कि नहीं, शेख़ हसीना की। 5 अगस्त 2024 को उन्होंने बांग्लादेश छोड़ दिया, भारत पहुंची। भारत कैसे पहुंची? बांग्लादेश एयरफोर्स का प्लेन लेकर उनको उत्तर प्रदेश के हिंडन एयरबेस पर आया, वहाँ उतरा। वहाँ वो हिंडन एयरबेस पे एक दो दिन रही, उसके बाद अभी वो लुटियंस दिल्ली के एक बंगले में रह रही हैं, भारी सुरक्षा के बीच में। लेकिन कहानी ये नहीं है। कहानी ये है कि बांग्लादेश में जो तख्ता पलट हुआ, अब किसी को किसी तरह की शंका नहीं है, किसी तरह का संदेह नहीं है कि ये सब कुछ अमेरिका के कहने पर हुआ, अमेरिका के इशारे पर, और अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए की निगरानी में हुआ। सीआईए का नाम बचपन से सुनते आ रहे हैं, आप सब लोगों ने भी सुना होगा। कितनी सक्षम एजेंसी है, कितनी सफाई से काम करती है, कितनी दक्षता के साथ काम करती है। तुलना अगर होती थी तो तीन एजेंसियों की, सीआईए, इजराइल की मोसाद और सोवियत संघ और बाद में रूस की केजीबी। इन तीन जासूसी एजेंसियों की जो है, तीन देशों की सबसे ज़्यादा दुनिया में चर्चा होती थी कि इनसे ज़्यादा जो है सक्षम कोई है नहीं एजेंसी। किसी देश में तख्ता पलट करवा सकते हैं, कहीं भी कोई ऑपरेशन कर सकते हैं, ये इनकी क्षमता है। लेकिन जैसे जैसे अमेरिका का भाव या कहें अमेरिका की हैसियत घटती जा रही है विश्व में, वैसे वैसे उसकी जासूसी, इस जासूसी एजेंसी की भी घटती जा रही है। बांग्लादेश का जो ऑपरेशन था वो इतना खराब तरीके से उसको अंजाम दिया गया कि अब आप देखिए स्थिति क्या हुई है। स्थिति ये है कि शेख़ हसीना वहाँ प्रधानमंत्री थीं। 5 अगस्त को राष्ट्रपति ने, अभी रविवार को बांग्लादेश के राष्ट्रपति ने एक इंटरव्यू दिया है एक अखबार को वहाँ के, उससे पता चला कहानी के बारे में थोड़ा और विस्तार में। उन्होंने कहा कि 5 अगस्त को साढ़े दस बजे करीब फ़ोन आया था कि प्रधानमंत्री बंग भवन आ रही हैं। बंग भवन आपको बता दें राष्ट्रपति भवन कहलाता है।
शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर बना है, वो पहले राष्ट्रपति बने थे तो उसी में रहते थे। तो बंग भवन आ रही हैं और फिर उन्होंने कहा कि एक घंटे बाद संदेश आया कि वो नहीं आ पा रही हैं। ये कहानी बांग्लादेश के राष्ट्रपति बता रहे हैं। और उन्होंने कहा कि जो है उसके बाद खबर ये आई कि वो देश छोड़कर चली गई हैं, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। और राष्ट्रपति राष्ट्र के नाम संदेश जारी कर रहे हैं टेलीविज़न और रेडियो पर कि देश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने इस्तीफ़ा दे दिया है और देश छोड़कर चली गई हैं, उनका इस्तीफ़ा मैंने मंजूर कर लिया है। तो जाहिर है कि इस्तीफ़ा मिला होगा तभी मंजूर करेंगे, ये बड़ी स्वाभाविक सी बात है, आपके मन में भी आएगा। लेकिन राष्ट्रपति अब कह रहे हैं कि मेरे पास इस्तीफ़ा है नहीं। बोले उसके बाद जो है आर्मी चीफ आए थे मेरे पास, उनसे कहा कि शेख हसीना ने इस्तीफ़ा दे दिया, उन्होंने कहा मैंने भी सुना है। राष्ट्रपति ने कहा मैंने भी सुना है। बोले कुछ दिन बाद कैबिनेट सेक्रेटरी आए कि वो प्रधानमंत्री, उस समय की प्रधानमंत्री शेख हसीना का इस्तीफ़ा उसकी कॉपी दे दीजिए। उन्होंने कहा मैंने तो देखा नहीं, मैं भी खोज रहा हूँ उसको। राष्ट्रपति को नहीं पता, आर्मी चीफ को नहीं पता, कैबिनेट सेक्रेटरी को नहीं पता कि इस्तीफ़ा दिया गया या नहीं दिया गया। शेख हसीना बांग्लादेश से निकलने से पहले राष्ट्र के नाम संदेश अपना रिकॉर्ड कराना चाहती थी, वो भी नहीं कराया उन्होंने। ये कहा जा रहा है कि आर्मी ने उनको 45 मिनट का समय दिया कि सामान बांधिए और देश छोड़ दीजिए अगर अपनी जान बचाना चाहती हैं। ये था सीआईए का ऑपरेशन। तो जाहिर है कि शेख हसीना को वहाँ से निकलना ही था, तो वो निकल गई। उस, उनके साथ उनकी बहन थी और उनकी बहन की बेटी थी। ये तीन लोग जो है जो भी सामान ले सकते थे लेकर जो है बांग्लादेश से निकल गए, भारत आ गए। भारत में अब वो सुरक्षित हैं। एक और शख्सियत का आपने नाम सुना होगा, तस्लीमा नसरीन। बांग्लादेश की लेखक हैं, लंबे समय से बांग्लादेश से बाहर रह रही हैं क्योंकि उनकी जान को खतरा है वहाँ। उन्होंने एक उपन्यास लिखा था, लज्जा नाम था उसका। उसके प्रकाशन के बाद से उनकी, उन पर कई जानलेवा हमले हो चुके हैं। वो भारत में रह रही हैं। उन्होंने कहा कि शेख हसीना ने इस्तीफ़ा दिया नहीं है अगर, और वो जीवित हैं तो इसका मतलब वो आज भी प्रधानमंत्री हैं। अब राष्ट्रपति का पक्ष सुनिए। उन्होंने कहा 8 अगस्त को मैंने सुप्रीम कोर्ट से सलाह ली, कानूनी सलाह ली, संवैधानिक स्थिति क्या है। एक बात बता दें आपको, पहले भी बताया है, बांग्लादेश के संविधान में किसी इंटरिम सरकार की, अंतरिम सरकार की कोई व्यवस्था नहीं है, तो अंतरिम सरकार बन नहीं सकती थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि आप सलाहकार नियुक्त कर सकते हैं। अब सवाल यह है कि सलाहकार किसके? एक संवैधानिक संकट जैसा खड़ा हो गया है। अगर कोई संविधान बांग्लादेश में बचा हुआ है तो।
संवैधानिक संकट ये है कि कोई सरकार ही नहीं है, उसके सलाहकार हैं और उन सलाहकारों के भी मुखिया हैं मोहम्मद यूनुस, जो पिट्ठू हैं अमेरिका के। सबको मालूम है कि अमेरिका ने उनको तैयार किया, अमेरिका ने उनको भेजा, उनकी पहले हैसियत बनाई, नोबेल प्राइज़ दिया, वो उन्होंने जो काम किया कैसा है क्या है उस उसकी चर्चा आज नहीं करेंगे, लेकिन एक हैसियत बनाई, एक नाम बनाया, उसके बाद उनको एक तरह से कहें तो आप मोहम्मद यूनुस इस समय बांग्लादेश की सरकार चला रहे हैं, लेकिन संवैधानिक रूप से वो किसी पद पर नहीं है, न तो वो राष्ट्रपति हैं न प्रधानमंत्री हैं। अब ये एक विचित्र स्थिति है, दुनिया में कहीं नहीं हुई होगी कि कोई सरकार न हो और उसके सलाहकार नियुक्त किए जा रहे हों। तो कई सारे सलाहकार नियुक्त हो गए, ये सलाहकार नहीं है, दरअसल ये एक तरह से आप कहें तो शैडो मिनिस्टर्स हैं, अलग-अलग विभागों के सलाहकार हैं जो उस विभाग का कामकाज देख रहे हैं। लेकिन संवैधानिक व्यवस्था जो बांग्लादेश की है इसका कोई प्रावधान नहीं। तो राष्ट्रपति कह रहे हैं कि भाई मैं भी इस्तीफा खोज रहा हूँ, कैबिनेट सेक्रेटरी भी खोज रहे हैं और आर्मी चीफ भी खोज रहे हैं, किसी के पास इस्तीफा नहीं है। इसका मतलब शेख हसीना ने इस्तीफा दिया ही नहीं। शेख हसीना ने इस्तीफा दिया नहीं तो वो उनको पद से मुक्त कैसे मान लिया गया और कैसे जो है नियुक्ति हो गई इन सलाहकारों की प्रधानमंत्री की सलाह के बिना? ये एक संवैधानिक प्रश्न है। अब ये खबर जब बाहर आई तो वो जो जिहादी तत्व थे उन्होंने फिर आंदोलन शुरू कर दिया। इस बार आंदोलन शुरू हुआ राष्ट्रपति के खिलाफ, उनके घर पर चढ़ाई करने की कोशिश हुई और उनके इस्तीफे की मांग होने लगी। अब बांग्लादेश के जो सरकार के सूत्र हैं, मतलब सलाहकार हैं बल्कि कहना चाहिए, वो ये कह रहे हैं कि ये फैसला जो है वो संवैधानिक नहीं, राष्ट्रपति के इस्तीफे का ये राजनीतिक फैसला है, इस पर इसके बारे में अभी कोई फैसला नहीं हुआ है। सलाहकार मंडल बैठेगा, उसके बाद इस पर कोई फैसला जो भी लेना होगा लिया जाएगा। राष्ट्रपति के इस्तीफे की मांग हो रही है। कहा यह जा रहा है, आरोप ये लगाया जा रहा है कि जब आपके पास इस्तीफा था नहीं तो राष्ट्र के नाम संदेश में आपने कैसे कहा कि शेख हसीना ने इस्तीफा दे दिया है प्रधानमंत्री पद से और मैंने उनका इस्तीफा मंजूर कर लिया है। अब आप देखिए, इस तरह का काम जो है कोई छोटे देश की खुफिया एजेंसी हो वो भी नहीं कर सकती थी। कि आपने तख्ता पलट किया वो भी ठीक से नहीं कर पाए। जिस तरह से तख्ता पलट किया उससे ऐसा लगता है कि बहुत जल्दबाजी में थे कि किसी तरह से ये करना ही है, और जल्दबाजी इतनी थी, ये कोशिश ये थी कि शेख हसीना देश से निकलने ना पाए, लेकिन भारत इसके लिए तैयार था। मैंने पहले भी कहा था कि भारत पिछली बार जब शेख मुजीबुर रहमान की हत्या हुई थी, 15 अगस्त के दिन हुई थी, तब चूक गया था। कुछ आधे घंटे या 45 मिनट अलग-अलग अनुमान है कि इससे पहले अगर भारत ने कदम उठा लिया होता तो शेख मुजीबुर रहमान को ढाका से निकाल लाते। हमारी सेना इसमें सक्षम है, इसमें कोई दो राय नहीं, दुनिया में किसी के मन में इस शंका नहीं है।
हमारी सेना की क्षमता पर, वायुसेना, थल सेना, जल सेना की क्षमता पर किसी को कोई संदेह नहीं है। तो इसलिए जो है वो जो चूक हुई थी उस समय, इस बार नहीं हुई, क्योंकि इस बार रिजीम अलग थी, क्योंकि इस बार मोदी प्रधानमंत्री थे। तो मोदी प्रधानमंत्री थे तो ऐसे में, और मोदी और शेख हसीना के कारण जो बांग्लादेश और भारत के संबंध थे, उनके अच्छे होने का सबसे बड़ा देखिए प्रमाण क्या होता है किसी भी दो देशों के बीच में अच्छे संबंध का, वो होता है कि आप म्यूचुअल जो इंटरेस्ट है उनकी रक्षा कैसे करते हैं, उनका संरक्षण कैसे करते हैं। तो बांग्लादेश ने इंश्योर किया कि भारत के जो आतंकवादी हैं, ख़ास तौर से नॉर्थ ईस्ट के, उल्फा वगैरह जो है, उनके लोग बांग्लादेश में शरण ना पाएँ, जो पहले हो रहा था। उनको पहले शरण भी मिलती थी, हथियार भी मिलता था, पैसा भी मिलता था, वो शेख हसीना ने बंद करा दिया। दूसरा, भारत के जो स्ट्रेटेजिक हित हैं उनकी रक्षा की। वो अपनी सरकार बचा सकती थी, वो सत्ता में रह सकती थी अगर वो सेंट मार्टिन्स द्वीप देने को अमेरिका को तैयार हो गई होती। लेकिन अगर वो दे दिया होता तो भारत के लिए स्थायी रूप से एक खतरा बन जाता। बंगाल की खाड़ी पर नज़र रखने में अमेरिका कामयाब हो जाता और उस जलमार्ग को जब चाहता तब बाधित कर सकता था। शेख हसीना ने इस शर्त को अमेरिका की नहीं माना और सत्ता छोड़ना बेहतर समझा। ये होती है दोस्ती की कसौटी। संकट के समय आप किस तरह से व्यवहार करते हैं, इससे होती है। भारत ने रेसिप्रोकेट किया और शेख हसीना को सुरक्षित बांग्लादेश से, ढाका से निकाल कर लिया है। तो ये इस्तीफा ऐसा है, अब आप सोचिए कि किस तरह का माहौल, ये बांग्लादेश का माहौल या मजाक नहीं है, ये मजाक है अमेरिका का, अमेरिका की घटती क्षमता का, अमेरिका में जो लोग इस तरह के ऑपरेशन चला रहे हैं उनकी अक्षमता का, कि आप जिस प्रधानमंत्री को हटाना चाहते थे, जिसका आपने तख्ता पलट किया, उसका इस्तीफा तक नहीं ले पाए। तो इस्तीफा लिया नहीं गया, लेकिन किसी ने देखा नहीं, लेकिन राष्ट्रपति ने उसको मंजूर कर दिया और सबने मान लिया कि इस्तीफा हो गया। ये अचरज भरी कहानी तो इससे पहले आपने कभी सुनी नहीं होगी। तो बांग्लादेश की कहानी अभी खत्म नहीं हुई है, पिक्चर अभी बाकी है। जिस तरह से वहाँ पर हिंदुओं के खिलाफ अत्याचार हो रहा है, अमेरिका जो छोटी-छोटी बातों पर, अमेरिकी प्रशासन का अभी हाल का आपको बयान याद होगा, जब अरविंद kejariwal की गिरफ्तारी हुई थी, उनको जेल भेजा जा रहा था, तब अमेरिका कह रहा था कि हमारी नज़र बनी हुई है, हम मानवाधिकार और जो है जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी सुरक्षा पर, इस पर नज़र बनाए हुए हैं। बांग्लादेश में जो हुआ उस पर नज़र कहाँ है अमेरिका की? जिस तरह से हिंदुओं की हत्या हो रही है, हिंदू मंदिर तोड़े जा रहे हैं, मूर्तियाँ तोड़ी जा रही हैं, हिंदू महिलाओं के साथ बलात्कार हो रहा है, उनको जबरन उनसे इस्तीफ़ा लिया जा रहा है जहाँ भी वो नौकरी में है।
ये स्थिति है, लेकिन अमेरिका की ओर से अभी तक 5 अगस्त, और ये जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आज तारीख है 25 अक्टूबर, इस बीच में एक भी बयान अमेरिका की ओर से नहीं आया है कि हिंदुओं का हिंदुओं का नाम न लेते, कम से कम माइनॉरिटी की ही बात करते। आपको तो दुनिया भर में माइनॉरिटी की बड़ी चिंता रहती है, बड़े बड़े आप जो है शोध करते रहते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते रहते हैं, माइनॉरिटीज़ की रक्षा के सबसे बड़े अलम्बरदार बनते रहते हैं। एक बार बांग्लादेश के माइनॉरिटीज़ की बात नहीं की, क्योंकि बांग्लादेश में जो माइनॉरिटी है, अल्पसंख्यक हैं, वो हिंदू हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि अमेरिका एक तो डेमोक्रेसी के साथ नहीं है, डेमोक्रेसी का संरक्षण नहीं करता, वो सिर्फ अपने हितों का संरक्षण करता है। वो अपने हित के लिए डिक्टेटर से, से हाथ मिलाने में ज़रा भी संकोच नहीं करता। वो अपने हित के लिए डेमोक्रेटिक ढंग से चुनी गई सरकार को बर्खास्त करवाने या तो उसका तख्ता पलट करने में ज़रा भी संकोच नहीं करता। ये जो कहानी है इस्तीफे की, इसको बांग्लादेश की जो शासन व्यवस्था है, संवैधानिक व्यवस्था है और जो आज की स्थिति है उस पर टिप्पणी मत मानिए, इसको अमेरिका पर टिप्पणी मानिए, क्योंकि सारा ऑपरेशन तो अमेरिका का चलाया हुआ है। बांग्लादेश में तो उनकी कठपुतलियां हैं, जो वो कहते हैं जितना कहते हैं उतना करते हैं। तो देर समय, ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है जब राष्ट्रपति जो है मोहम्मद शहाबुद्दीन को भी हटा दिया जाएगा और उनकी जगह कोई नया कठपुतली के रूप में राष्ट्रपति बन जाएगा। वैसे वो भी कठपुतली की ही तरह हैं, उनकी हिम्मत नहीं है कि आर्मी के खिलाफ चले जाएं या फिर ये जो सलाहकार नाम के जो है लोग आए हैं इनके खिलाफ चले जाएं। सवाल ये है कि मोहम्मद यूनुस की बांग्लादेश के संविधान के अनुसार हैसियत क्या है, उनके अधिकार क्या हैं, किस अधिकार से वो शासन चला रहे हैं। ये सब बातें न तो अमेरिका को दिख रही हैं, न यूरोप के देशों को दिख रही हैं, जो दिन रात जनतंत्र का ढोल पीटते रहते हैं। तो इसलिए आप बात समझिए कि आपके पास ताकत है तो आप कुछ भी कर सकते हैं। ये संविधान, ये डेमोक्रेसी, ये मानवाधिकार, ये सब कमज़ोर देशों के लिए होते हैं। ताकतवर देश अपना उल्लू सीधा करने के लिए इन मुद्दों का सहारा लेते हैं, इन बातों का सहारा लेते हैं। अमेरिका वही करता रहा है। अब अमेरिका के लिए ये करना मुश्किल होता जा रहा है। जो उसने बांग्लादेश में किया, उसकी मंशा केवल अमेरिका नहीं, पूरे यूरोप की भी मंशा थी कि भारत में भी यही हो, भारत में भी तख्ता पलट हो, भारत में भी नरेंद्र मोदी तीसरी बार ना आने पाए। इसके लिए पता नहीं कितने टूल किट बनाए गए, पता नहीं कितने आंदोलन चलवाए गए, पता नहीं कितने लोगों को आंदोलनजीवी बनाया गया। ये सब विदेशी शक्तियों के इशारे पर हुआ।
तो लेकिन मोदी के रहते कुछ कर नहीं पाए। और मोदी के रहते शेख हसीना जीवित ढाका से बांग्लादेश से निकल गई, ये भारत की जीत है। भारत की कूटनीति की ही नहीं, भारत की सैन्य क्षमता की और रणनीतिक क्षमता की भी जीत है। तो ये बदलते भारत की तस्वीर है, इस पर आप नज़र डालिए, इस पर को ध्यान में रखिए कि क्या बदल रहा है। आप कल्पना कीजिए 2014 से पहले ऐसी स्थिति बांग्लादेश में होती तो शेख हसीना जीवित बचती क्या? भारत आने की तो बात ही छोड़ दीजिए, उनका जीवित बचना भी संभव नहीं था। मोदी नहीं थे तो शेख मुजीबुर रहमान को बचाया नहीं जा सका। तो अमेरिका को भी ये धीरे धीरे हैसियत पता चल रही है, उसको उसको जो परेशानी हो रही है, अभी दो तीन वीडियो पहले मैंने बताया था कि जिस तरह से उसने विकास यादव को एक तरह से वांटेड घोषित किया है, जांच कर रहा है कि पन्नू की जो हत्या की कोशिश हुई उसमें भारत की एजेंसियों का क्या रोल है, क्या भूमिका है। उसको ये बात उसके गले के नीचे नहीं उतर रही है कि भारत जब चाह रहा है कनाडा में, यूरोप में, पाकिस्तान में, हालांकि भारत इसको कभी स्वीकार नहीं करता, करेगा भी नहीं, करना भी नहीं चाहिए, जब चाह रहा है आतंकवादियों को टपका दे रहा है, कोई कुछ नहीं कर पा रहा है। कोई आईएसआई, एक समय आईएसआई का बड़ा आतंक था, ऐसा लगता था कि पाकिस्तान की ये जो खुफिया एजेंसी है भारत में जब चाहे जो चाहे करवा सकती है और भारत उसका कोई जवाब नहीं दे सकता। आज कोई आईएसआई का नाम लेवा नहीं है। आईएसआई की नाक के नीचे उसके एसेट्स मारे जा रहे हैं और आईएसआई कुछ करने की हालत में नहीं है और ये सिलसिला रुकने वाला नहीं है। तो ये इस्तीफे की कहानी विश्व राजनीति की भी कहानी बताती है कि किस तरह से चल रही है और किस दिशा में जाने वाली है। और इसकी दिशा आप लगातार देखिए, अभी ब्रिक्स का जो सम्मेलन हुआ उससे समझने की कोशिश कीजिए। अमेरिका यूरोप की कोशिश क्या थी कि रूस को आर्थिक रूप से इतना कमज़ोर कर दो कि बर्बाद हो जाए देश, घुटनों पर आ जाए। भारत का साथ मिला, क्या हुआ है? रूस पहले से ज़्यादा मजबूत होकर उभरा है, आर्थिक दृष्टि से भी, सामरिक दृष्टि से भी और विश्व मंच पर भी। 36 देश थे ब्रिक्स के सम्मेलन में रूस में। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए जितना आइसोलेट करने की कोशिश की रूस को, भारत के साथ ने उसको उतना ही मेन स्ट्रीम में लाने का प्रयास किया और सफल प्रयास किया। ये बात अमेरिका और रूस के गले के नीचे नहीं उतरेगी, लेकिन बदली हुई परिस्थितियों में भारत की जो हैसियत है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो रुतबा, जो कद है, उसमें अमेरिका और यूरोप कुछ करने की स्थिति में नहीं है।
ये है विश्व राजनीति में जो बदलाव आ रहा है, वर्ल्ड ऑर्डर में जो बदलाव आ रहा है, उसका संकेत है। तो इस पर नज़र रखिए, अभी बहुत तेज़ी से और बहुत बड़े-बड़े बदलाव होने वाले हैं। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।